देखो, इस Video में हम देखेंगे कि बारहवीं क्लास में आपको एक सब्जेक्ट में पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए और इसे आपको कैसे कैलकुलेट करना है ये भी हम देखेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि मैंने आप लोग के लिए एक marksheet निकाल रखी है जो कि बारहवीं क्लास की है। तो यहाँ पर हमें चीज़ें जो है ना अच्छे से समझ में आएगी, इसलिए मैंने marksheet को निकाल रखा है। तो देखो, बारहवीं क्लास में आपको जो पास होने के लिए एक सब्जेक्ट को क्वालिफाई करने के लिए मार्क्स चाहिए वो थर्टी थ्री परसेंट चाहिए। लेकिन कंडीशन क्या है कि आपको थ्योरी में भी थर्टी थ्री परसेंट लाना है और प्रैक्टिकल में भी आपको, अगर आपका प्रैक्टिकल है किसी सब्जेक्ट का तो उसमें भी आपको थर्टी थ्री परसेंट लाना होगा, तब जाके आप एक सब्जेक्ट को क्वालिफाई करोगे। अब ये चीज़ मैं आपको यहाँ पर रिजल्ट में समझाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि पोल साइंस हमारे पास एक सब्जेक्ट है जिसमें थ्योरी में हमें उन्नीस नंबर मिला हुआ है, जो कि थर्टी थ्री परसेंट से बहुत कम है, और हमें इसका हमने प्रैक्टिकल दिया नहीं था, प्रैक्टिकल इसका होता ही नहीं है। और टोटल जो हमारा आ रहा है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे थर्टी सिक्स आ रहा है, फिर भी हमें एस वाई सी टी दिया गया है। तो इसका मतलब यही है कि आपको थ्योरी में भी थर्टी थ्री परसेंट लाना है पास होने के लिए, और अगर प्रैक्टिकल है उस सब्जेक्ट का तो उसमें भी आपको थर्टी थ्री परसेंट लाना है पास होने के लिए। जैसे कि एक और सब्जेक्ट यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि एक ज्योग्राफी हमारे पास सब्जेक्ट है जिसमें थ्योरी में हमें आठ नंबर मिला हुआ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा कम है। इस तरीके से थ्योरी में हम फेल है, और प्रैक्टिकल में हमें उन्नीस मिला हुआ है, जो कि हम पास है। प्रैक्टिकल में हम पास है, लेकिन थ्योरी में हम फेल है। और टोटल आप देखोगे तो इसका थर्टी थ्री परसेंट ही बनना है, लेकिन हमें फिर भी एस वाई सी टी दिया गया है। मीन्स कि यहाँ पर हमें थ्योरी में थर्टी थ्री परसेंट लाना ही लाना है और प्रैक्टिकल में भी आपको थर्टी थ्री परसेंट लाना ही लाना है। ठीक है, ये चीज़ें मैं आपको यहाँ पर प्रूफ के तौर पर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सीनियर सेकेंडरी कोर्स यानी कि twelfth, a minimum of thirty three percent marks, passing marks बता रहा है ये यहाँ पर, लेकिन कॉलम में लिखा हुआ है सेपरेटली इन थ्योरी, यानी कि थ्योरी में अलग से thirty three percent and practical in subject. एक सब्जेक्ट में अगर प्रैक्टिकल है तो उसमें भी आपको थर्टी थ्री परसेंट लाना है और थ्योरी में भी आपको थर्टी थ्री परसेंट लाना है एक सब्जेक्ट को क्वालिफाई करने के लिए। तो ये चीज़ यहाँ पर आप देख लेना। और जो मैंने इससे पहले वाले Video में बताया था जिसे मैं ट्रिम कर दिया, देखो मैं सच बोलता हूँ, मुझे झूठ बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने गलती करी है, मैं गलती को एक्सेप्ट कर रहा हूँ। जिस Video को मैंने एडिट कर दिया है उसमें मैंने आपको बताया था, तो वो चीज़ें जो मैंने आपको बताई थी वो सी बी एस ई के बेस पर बताई थी। सी बी एस ई में क्या होता है, देखो मैं जो हूँ सी बी एस ई से पढ़ा हुआ हूँ, ठीक है, तो मैंने अपने marksheet के अकॉर्डिंग आपको बताया था 12th क्लास की बात, ठीक है। उसमें क्या होता है, जैसे टेंथ क्लास में यहाँ पर होता है ना nios में कि जो टोटल मार्क्स की Passing marks की जो कैलकुलेशन होगी वो theory plus T M A plus practical equal to thirty three percent होगी। वही चीज़ें सी बी एस ई वाले 12th में भी फॉलो करते हैं। तो वो चीज़ें जो मैंने आपको बताई थी वो 12th के बेस पर बताई थी, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, ठीक है। लेकिन जो टेंथ क्लास के जो स्टूडेंट हैं उनको थर्टी थ्री परसेंट चाहिए, और जैसे मैंने आपको बताया कि theory plus practical plus T M A equal to thirty three percent चाहिए, तो ये करेक्ट है। यहाँ पर ये चीज़ें आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। Secondary course a minimum of thirty three percent marks in aggregates theory plus practical where applicable in the पब्लिक एग्ज़ाम, ठीक है। तो यहाँ पर चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी और कोई भी क्वेरी है आपके मन में तो आप मुझे comment कर देना और अच्छे से अच्छे सोल्यूशन वहाँ पे प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा। ऐसे ही Video के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कोई भी आपको दिक्कत होती है तो, ठीक है। और Video अगर थोड़ी बहुत अच्छी लगती है तो लाइक कर देना। मिलते हैं अगले Video में।